Hello guys welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ MSI Pro M P two two three L E D monitor versus Acer Nitro V G two seven zero L E D monitor. तो इन दोनों का कंपैरिजन करने वाला, कंपैरिजन में हम देखने वाले किसके अंदर कितना रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है, किसके अंदर कितना रिस्पॉन्स टाइम देखने को मिलेगा, किसके अंदर आपको कितने नंबर ऑफ पोर्ट्स देखने को मिल जाता है, किसका डिस्प्ले का रेजोल्यूशन कितना देखने को मिलेगा, किसके अंदर स्पीकर इनबिल्ट आते हैं, कौन सा वाला A M D free sync देखने को मिलेगा, वो सारी चीज़। तो आप भी सोचोगे अच्छी से एलईडी मॉनिटर बाय करने के लिए आपका budget around four thousand rupees के करीब है। तो M S I Pro twenty one inch के आपको देखने को मिल जाते हैं four thousand six hundred ninety nine rupees के। अमेजोन पर डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सी ए में कोई फाइव थाउजेंड सिक्स थाउजेंड का सेल करा, जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने बाय किया था ऑफर भी चालू था। वही Acer Nitro V G two seven zero आपको देखने को मिल जाती है nine thousand five hundred ninety nine के अमेजोन पर। इसके भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सी ए में कोई टेन थाउजेंड इलेवन थाउजेंड का सेल करा, जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था। और ऑनलाइन से बाय करने का ये बेनिफिट है इसके अंदर आपको टेन डेज से लेकर थर्टी डे तक का रिप्लेसमेंट और रिफंड देखने को मिल जाता है। वही ऑफलाइन के अंदर आपको ये देखने को नहीं मिलेगा, तो आप बेझिझक ऑनलाइन से बाय कीजिए और ट्राई कीजिए। वारंटी की बात करें दोनों एलईडी मॉनिटर पर आपको थ्री ईयर की वारंटी मिलती है। अब बॉक्स कंटेंट की बात करें तो बॉक्स के अंदर आपको देखने को मिलेगा एमएसआई के अंदर पावर कॉर्ड आएगा, एक यूजर मैनुअल आएगा, HDMI केबल आएगा, नीचे का स्टैंड देखने को मिलता है और फ्लैट स्टैंड देखने को मिलेगा और एलईडी मॉनिटर देखने को मिलता है। वह एसर नाइट्रो के बॉक्स कंटेंट की बात करें तो इसके अंदर भी आपको पावर केबल देखने को मिल जाता है, नीचे का स्टैंड देखने को मिल जाता है, एलईडी मॉनिटर होल्डर स्टैंड देखने को मिल जाएगा, यूजर मैनुअल देखने को मिलेगा, HDMI केबल देखने को मिलेगा और मेन एलईडी मॉनिटर आएगा। अब डिजाइन और लुक कंपैरिजन की बात करें तो एमएसआई वाला आपको 21.5 इंच का देखने को मिल जाता है, मोस्ट सेलिंग 21.5 इंच देखने को मिलेगा। बेजल की बात करें काफी पतले ओवरऑल बेजल देखने को मिल जाते हैं, बीच में एमएसआई की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी और नीचे स्टैंड है, स्टैंड पे आपको मोबाइल होल्डर भी देखने को मिल जाता है। बैक साइड में आपको वायर का होल्डर भी देखने को मिल जाता है। बैक साइड में एमएसआई की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी, वॉल माउंट का ऑप्शन भी अवेलेबल है, इनकेस आपको वॉल पे लगाना है फिर कोई स्टैंड पे लगाना तो आराम से लगा सकते हो। लेफ्ट हैंड साइड में सारे बटन देखने को मिल जाते हैं जिसके थ्रू मेन्यू हो गया, पावर का कंट्रोल होगा। लेफ्ट हैंड साइड में आपको लाइट इंडिकेटर देखने को मिलेगा, जब भी पावर ऑन करोगे तो वो लाइट ग्लो करेगी। नंबर ऑफ पोर्ट्स की बात करें तो इसके अंदर देखने का मिलेगा एक VGA पोर्ट, एक HDMI पोर्ट, एक पावर का पोर्ट देखने को मिल जाता है, एक ऑडियो आउटपुट पोर्ट देखने को मिलेगा। वह एसर नाइट्रो वाले के डिजाइन की बात करें तो इसका रेक्टेंगुलर शेप में नीचे का स्टैंड देखने को मिलता है जो कि कंप्लीट गेमिंग वाला लुक देता है। बीच में एसर की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी और इसका डिस्प्ले साइज जो कि 27 इंच है, जिसके कारण साइज भी इसका काफी ज्यादा बड़ा है, तो व्यूइंग एंगल भी आपको बेहतरीन देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले के बेसल काफी ज्यादा पतले ओवरऑल देखने को मिलेगा। बैक साइड के डिजाइन की बात करें तो एसर की ब्रांडिंग बैक साइड में कंप्लीट आपको गेमिंग लुक दिया गया, पर कोई भी लाइटिंग इफेक्ट बैक साइड में नहीं है। और लेफ्ट हैंड साइड में आपको बटन्स देखने को मिल जाते हैं, एक जॉयस्टिक वाला बटन भी देखने को मिलेगा जिसके कारण इसको आप कंप्लीट कंट्रोल करोगे। और इसके अंदर इनबिल्ट स्पीकर भी आते हैं, वहीं एमएसआई वाले के अंदर इनबिल्ट स्पीकर नहीं देखने को मिलेगा। और नंबर ऑफ पोर्ट की बात करें तो डिस्प्ले पोर्ट भी आता है जो कि एमएसआई वाले के अंदर डिस्प्ले पोर्ट नहीं है। दो HDMI पोर्ट दिया गया, वहीं एमएसआई वाले के अंदर आपको एक सिंगल HDMI Port देखने को मिलेगा, ऑडियो आउट का पोर्ट देखने को, को मिल जाता है। अब टेक स्पेसिफिकेशन में आप बात करें तो MSI वाले के अंदर 100 हर्ट्ज का refresh rate full HD display देखने को मिलेगा और 99% percent S R G B colour support देखने को मिलेगा। वही Acer Nitro वाले की टेक स्पेसिफिकेशन की बात करें, इसके अंदर आपको 180 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है, 0.5 ms का रिस्पॉन्स टाइम देखने को मिलेगा, 99% percent S R G B का कलर गैमेट देखने को मिलता है। वही ब्राइटनेस की बात करें तो Acer Nitro वाला 250 नीट्स का ब्राइटनेस है, MSI वाले के अंदर आपको 300 नीट्स का ब्राइटनेस दिया गया है। Acer Nitro वाले के अंदर आपको AMD Free Sync देखने को मिलता है। दोनों लेस ब्लू लाइट के ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। दोनों LED monitor को टिल और पैन कर सकते हो। तो दोनों के बारे में डिटेल में मैंने कंपेयर करके बता दिया। अब लास्ट क्वेश्चन आता है दोनों में से कौन सा वाला बाय करना चाहिए। तो आपका बड़ा साइज चाहिए, आपका नंबर ऑफ पोर्ट्स भी ज़्यादा चाहिए, रिफ्रेश रेट भी ज़्यादा चाहिए और AMD Free Sync भी चाहिए, तो वो केस पे आप Acer Nitro वाले की ओर जा सकते हो, पर आपका बजट भी थोड़ा ज़्यादा रहना चाहिए, जिसके अंदर डिस्प्ले पोर्ट एक्स्ट्रा आता है, एक HDMI का पोर्ट एक्स्ट्रा देखने को मिल जाता है और स्पीकर भी एक्स्ट्रा देखने को मिल जाता है और डिस्प्ले साइज बड़ा देखने को एटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। वहीं आपको 21.5 इंच का Led Monitor चाहिए, बस इसके अंदर आपको नंबर ऑफ पोर्ट्स थोड़े कम देखने को मिल जाते हैं। स्पीकर इसके अंदर नहीं दिया गया, वैसे भी स्पीकर Led Monitor हो गया लैपटॉप के अंदर इतने पावरफुल नहीं होते, नॉर्मली स्पीकर लगाए रहते जो कि नॉर्मल साउंड आता है, तो बाहर से मोस्ट ऑफ द लोग को स्पीकर लगाना ही पड़ता है। वो केस पे आप MSI वाले की ओर जा सकते हो। जो प्राइस रेंज में ये फीचर प्रोवाइड करा है वो भी बहुत बेहतरीन है, जो कि हंड्रेड हर्ट्ज हो गया refresh rate, full HD panel देखने को मिल जाता है, जो कि MSI वाले के अंदर VA पैनल और Acer Nitro वाले के अंदर IPS पैनल दिए गए हैं। तो कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो MSI वाला आपको देखने को मिल जाता है four thousand six hundred ninety nine rupees का अमेजॉन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर सी में कोई इलेवन थाउजेंड ट्वेल्व थाउजेंड का सेल करा, जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था। वही Acer Nitro वाला देखने को मिल जाता है nine thousand five hundred ninety nine rupees का अमेजॉन पे, इसका भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सी में कोई ट्वेल्व थाउजेंड थर्टीन थाउजेंड का सेल करा, जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जब बाय किया ऑफर भी चालू था। तो आप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। Thank you so much for watching this video.